हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल प्रतीक क्लासेज में। इसी क्लास में हम बात करेंगे एक्सरसाइज 9.1 की। इसका क्वेश्चन नंबर पाँच हम सोल्व करने जा रहे हैं। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच क्या है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, भूमि से 60 मीटर की ऊंचाई पर एक पतंग उड़ रही है। धरातल से 60 मीटर की ऊंचाई पर एक पतंग उड़ रही है। पतंग तो आप लोग भी उड़ाते होंगे। पतंग में लगी डोरी को अस्थायी रूप से भूमि के एक बिंदु से बांध दिया जाता है। भूमि के साथ डोरी का झुकाव है वो है साठ डिग्री का। यह मानकर कि डोरी में कोई ढील नहीं है, डोरी की लंबाई हमें ज्ञात करनी है। तो जैसा कि क्वेश्चन में दिया गया है वैसा वैसा हम करते हैं, डायग्राम बनाते हैं कि भूमि से, जैसे कि ये मान लीजिए धरातल है, ठीक है, ये आपका धरातल है, और इससे साठ मीटर की ऊंचाई पर, जो इसकी ऊंचाई है वो है साठ मीटर। साठ मीटर की ऊंचाई पर यहाँ पर एक कोई पतंग उड़ रही है, ठीक है, और इस पतंग की डोरी को नीचे किसी बिंदु से बांध दिया जाता है। तो यहाँ पे इस डोरी को बांध दिया गया, तो इस डोरी की लंबाई हमको ज्ञात करनी है, ठीक है। नामांकन करते हैं इसका ए बी सी, ठीक है। ये साठ और बनने वाला कोण है जो झुकाव के साथ डोरी का और धरातल का, वो है साठ डिग्री का। अब देखिए हमें दिया क्या गया है, दिया तो गया हमें ये जो थीटा के सामने कोण के सामने जो भुजा है वो लंब ए बी धरातल से ऊंचाई, और ज्ञात करने हमें डोरी की लंबाई यानी कर्ण, इसको हम लंब मानते हैं, ठीक है। तो फॉर्मूला वही रहेगा हमारा लाल बटे कक्का। अब इसमें देखिए लंब और कर्ण, लंब और कर्ण किसमें काम में आते हैं, साइन में। तो फॉर्मूला लगेगा साइन का, तो साइन थीटा बराबर लंब है यहाँ पे ए बी, ठीक है, तो ए बी बटे ए सी, और जो थीटा की वैल्यू है वो है साठ डिग्री, तो साइन साठ बराबर ए बी की वैल्यू है वो है साठ, और ए सी की वैल्यू ऊंचाई है या लंबाई, लंबाई को हम अक्ष मान लेते हैं, आप एल मान सकते हो जो आप चाहो। तो मैंने यहाँ पे अक्ष मानी है तो मैं लिखूंगा अक्ष। अब जो साइन साठ की वैल्यू होती है वो आपको पता है कि वो होती है रूट तीन बटे दो, तो रूट तीन बटे दो बराबर साठ बटे अक्ष। वज्र गुणा करते हैं तो वज्र गुणा करने पर यह तो आएगा अक्ष रूट तीन बराबर साठ और दो को गुणा करने पर एक सौ बीस, रूट तीन का हम भाग देंगे एक सौ बीस में। अब हमें करना है इसका परिमेयकरण, तो परिमेयकरण करने के लिए हर वाली संख्या को ऊपर नीचे गुणा करते हैं, तो रूट तीन को ऊपर नीचे हम गुणा कर देंगे, तो ये आएगा x बराबर एक सौ बीस रूट तीन बटे तीन। अब तीन से एक सौ बीस है वो कैंसिल आउट हो जाएगा चालीस बार, तो जो x की वैल्यू है वो आएगी चालीस रूट तीन। यानी कि कहने का मतलब है कि जो धरातल से जो बिंदु है उससे पतंग की डोरी में जो तनाव उत्पन्न हुआ वो डोरी की लंबाई है वो है चालीस रूट तीन मीटर। तो क्वेश्चन नंबर पाँच सोल्व हुआ। क्वेश्चन नंबर छः अब हम देखेंगे। तो दोस्तों ये है हमारा क्वेश्चन नंबर छः। देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः क्या है। एक पॉइंट पाँच मीटर लंबा एक लड़का है, तीस मीटर ऊंचे एक भवन से कुछ दूरी पर खड़ा है। कि एक पॉइंट पाँच मीटर लंबा एक लड़का है वो तीस मीटर ऊंचे भवन से कुछ दूर खड़ा है। जब वह ऊंचे भवन की ओर जाता है तब उसकी आंख से, नहीं कि धरातल से, लड़के की आंख से भवन के शिखर का उन्नयन कोण तीस से साठ डिग्री हो जाता है। बताइए कि वह भवन की ओर कितनी दूरी तक चलकर गया। तो देखते हैं, डायग्राम बनाते हैं पहले हम इसका कि मान लीजिए ये एक लड़का है और इसकी आंख से ये इसकी लंबाई है वो है एक पॉइंट पाँच मीटर, ठीक है, ये इसकी लंबाई एक पॉइंट पाँच मीटर है और कुछ दूर, इससे कुछ दूर यहाँ पे एक भवन मान लेते हैं हम। जब वह ऊंचे भवन की ओर चलकर जाता है, ये भवन है और इसकी जो ऊंचाई है वो दे रखी है हमें तीस मीटर, तीस मीटर, ठीक है। अब ये डेढ़ मीटर है तो इस लड़के की लंबाई डेढ़ मीटर है, ठीक है, और इसकी आंख से मतलब कि जो हम धरातल लेंगे, जो क्षैतिज मानेंगे हम, वो इसकी आंख से मानेंगे यहाँ से, ठीक है। तो इसकी धरातल, इसकी आंख से इसको हमने धरातल मान लिया, क्षैतिज मान लिया, जो कोण बनता है वो बनता है ये तीस डिग्री। अब जैसे जैसे वो इस भवन के नज़दीक जाएगा उससे तीस से घटकर इसका जो कोण है वो हो जाएगा साठ डिग्री, और यहाँ आते आते लंबवत मतलब नब्बे डिग्री कोण हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये घर की जो पूरी लंबाई है, घर की लंबाई वह तो है तीस मीटर, लेकिन जब हमने क्षैतिज यहाँ पे माना एक पॉइंट लड़के की आंख से तो एक पॉइंट पाँच मीटर हम यहाँ पे घटा देंगे, तो ये जो लंबाई होगी यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो लंबाई होगी वो होगी अट्ठाईस पॉइंट पाँच मीटर, और जो कुल लंबाई होगी इसकी इस भवन की कुल लंबाई जो हमें दी गई है वो है 30 मीटर, ठीक है। और हमें कोण दिया गया है, हमें बताना है कि भवन से वह कितनी दूर चलकर गया, अपने स्थान से वह भवन तक कितनी दूर चलकर गया। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की हमें दूरी ज्ञात करनी है। तो ये कुल दूरी है वो मैंने मान ली अक्ष, ठीक है, ये मैंने मान ली अक्ष। अब 30 से जब कोण 30 होगा तो ये दूरी होगी अक्ष, और ये मान ली मैंने एच। तो ये जो दूरी है 30 वाली वो कितनी होगी, अक्ष माइनस एच। देखिए कुल दूरी है वो मैंने मानी यहाँ पे एच, सॉरी अक्ष, ठीक है। तो ये तो कुल दूरी है यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो भवन की दूरी है वो हो गई अक्ष। बाद में मैंने ये इतनी दूरी है यहाँ से लेकर यहाँ तक की वो मैंने मान ली एच। तो बची ये, तो अक्ष में से हम एच घटा देंगे तो ये 30 वाला आ जाएगा। अब हम इसका नामकरण करते हैं। तो ये ए, ये बिंदु बी, ये सी, ये डी, ये ई और ये है एफ, ठीक है। अब देखिए हमें इसमें क्या दिया गया, ये एक लंब दिया गया है, कोण दिया गया 30 और ये आधार। तो जब हम पूरा लेंगे ये ई से लेकर बी तक, तो आधार पूरा लेंगे हम पहले, तो इसमें फॉर्मूला वही लगेगा लाल बटे कक्का वाला, और लंब हमें दिया गया और आधार, तो लंब बटे आधार है वो टेन थीटा का फॉर्मूला होता है। तो टेन थीटा बराबर में लिखूंगा टेन थीटा बराबर ए बी। केवल हम इतना ही लेंगे क्योंकि जो लड़के की आंख से जो कोण बन रहा है वो बन रहा है 30, तो ये कुल भवन की ऊंचाई में से मैंने 1.5 मीटर है वो घटा दिया। तो टेन थीटा बराबर ए बी की जो लंबाई है ए बी वो लिख लूँगा और ई बी। तो टेन थीटा है वो है 30 डिग्री, टेन तीस बराबर ए बी की जो लंबाई है वो है 28.5 और ई बी है, ई से लेकर बी वो क्या है, अक्ष है, ई से लेकर बी टोटल अक्ष है। टेन तीस है वो है एक बटे रूट तीन बराबर अट्ठाईस पॉइंट पाँच और ये अक्ष। वज्र गुणा करने पर क्या प्राप्त होता है, एक्स बराबर अट्ठाईस पॉइंट पाँच रूट तीन। तो ये हमारे पास आई अक्ष की वैल्यू। तो अक्ष की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे आ चुकी है। अब आगे हमें कोण दिया गया है टेन साठ, टेन साठ, तो टेन साठ के लिए केवल ये त्रिभुज लेंगे हम ए एफ बी, लाल बटे का लंब बटे आधार वाला फॉर्मूला। तो टेन साठ में इसको सीधा लिख देता हूँ, टेन साठ बराबर ए बी बट्टा एफ बी।
ए बी बटा एफ बी, और जो ए बी की वैल्यू है वो हमें यहाँ पे दी गई है अट्ठाईस पॉइंट पाँच, तो अट्ठाईस पॉइंट पाँच बटे एफ बी हमने मान रखा है एच, और टेन साठ की वैल्यू होती है रूट तीन, तो है रूट एच रूट तीन बराबर अट्ठाईस पॉइंट पाँच और एच की वैल्यू आई अट्ठाईस पॉइंट पाँच बट्टे रूट तीन। तो अब हमारे पास एच की वैल्यू आ चुकी है, एक्स की वैल्यू आ चुकी है और एक्स माइनस एच हमें यह भी ज्ञात करना है। तो एक्स माइनस एच क्या है, इसको मैं एक बार साफ कर देता हूँ। तो एक्स की वैल्यू है वो आई हमारे पास अट्ठाईस पॉइंट पाँच रूट तीन माइनस अट्ठाईस पॉइंट पाँच रूट तीन। अब देखिए जब हम इसका एलसीएम लेंगे तो आएगा रूट तीन, और रूट तीन को अट्ठाईस पॉइंट पाँच रूट तीन से हम गुणा करेंगे तो आ जाएगा अट्ठाईस पॉइंट पाँच गुणा तीन माइनस अट्ठाईस पॉइंट पाँच। तो अट्ठाईस पॉइंट पाँच को हम तीन से गुणा करेंगे, यह आया पचासी पॉइंट पाँच माइनस अट्ठाईस पॉइंट पाँच बटे रूट तीन। अब पचासी पॉइंट पाँच में से हम अट्ठाईस पॉइंट पाँच घटाएंगे तो आएगा सत्तावन बटे रूट तीन। अब इसका परिमेयकरण कर देंगे तो रूट तीन और रूट तीन से गुणा, तो आ गया सत्तावन रूट तीन बटे तीन। तीन से कैंसिल आउट हो जाएगा उन्नीस बार, तो हमारे पास जो वैल्यू है, जो कुल दूरी है वो आई उन्नीस रूट तीन मीटर। तो जो लड़का है वो भवन की तरफ जो दूरी तय करेगा वो होगी उन्नीस रूट तीन मीटर। तो ये क्वेश्चन नंबर छः है वो कंप्लीट हुआ।
कर दे, खत्म कर दे।
तो दोस्तों इस क्लास में हमने क्वेश्चन नंबर पाँच और क्वेश्चन नंबर छः कंप्लीट कर लिए। अब हम मिलते हैं अपनी अगली क्लास में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.